नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज हम ancient and medieval Indian political thought के यूनिट टू, जो कि मनु और उनके साहित्य मनु स्मृति को डेडिकेटेड है, और इस यूनिट को आज हम करने जा रहे हैं अपने लेक्चर के माध्यम से। तो मनु, आप जैसे कि आप सबने कई बार ये नाम सुना होगा मनुस्मृति, यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि जो मनु है वह एक व्यक्ति भी हो सकते हैं, एक व्यक्ति भी हो सकते हैं, वह एक परंपरा भी हो सकती है। ठीक है, जो एक परंपरा जिसमें लगभग जितने जितने स्कॉलर्स थे, पंडित थे, उन सबने अपना अपना कंट्रीब्यूशन या फिर अपना अपना योगदान दिया। तो हो सकता है कि ये जो मनु है एक परंपरा भी हो सकती है और एक ट्रेडिशन भी हो सकती है। तो ये जो स्मृति है, ये जो स्मृति है वो धर्मशास्त्र ट्रेडिशन के अंदर आता है, धर्मशास्त्र, और सबसे प्रमुख और सबसे पहली स्मृतियों में से एक है। और ऐसा माना भी जाता है कि जो मनु है वो पृथ्वी पर सबसे पहले प्राणी थे, पहले प्राणी थे, पहले राजा थे। और इनको जो मनुस्मृति का जो ज्ञान है वो डायरेक्ट लॉर्ड ब्रह्मा ने दिया था, ब्रह्मा से इनको ये ज्ञान मिला था। अब देखिए, एक दो बातें यहाँ पे आपको जानने और समझने के लिए बहुत जरूरी है कि देखिए जो मनुस्मृति है, मनुस्मृति हम तीन चार स्वरूप में हम पढ़ेंगे। मनुस्मृति एक आचार संहिता के रूप में कार्य करती है। आपका आचार कैसा होना चाहिए, आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा, आप कैसे अपनी कर्तव्यों, अपने दैनिक जीवन में आप अपना कैसे निर्वाह करेंगे जिससे कि आपको मोक्ष मिलेगा, ठीक है, ठीक है। आप अपने कार्य को करते हुए कैसे अपने मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। तो ये मनुस्मृति का कोर है, आचार व्यवहार और कैसे आप एक मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, वो सनातन ज्ञान को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये इसके केंद्र के विषय है। तो यहाँ पे जो मनु है वो उपदेश देने की कोशिश कर रहे हैं। मनुस्मृति क्या कर रही है, उपदेश देने की कोशिश कर रही है कि ऐसा करोगे तो ऐसा भला होगा, और जाने अनजाने में अगर कोई पाप हो जाता है तो हम उससे कैसे बचें, वो क्या पश्चाताप है, क्या हम कर सकते हैं। तो एक तरह से ये एडवाइजरी का रोल प्ले करती है, एक दिशा देती है कि इस तरीके से हिंदू समाज या फिर जो एंशंट, जो प्राचीन समाज है वो इस तरीके से अपना दैनिक क्रियाएं हैं, दैनिक लेन देन है, अपना सामाजिक जीवन इस तरीके से निर्वाह करना है।
अब देखिए, यहाँ पे मनुस्मृति को हमें पढ़ना इसलिए आवश्यक हो जाता है कि यदि अगर हम भारत के इतिहास को देखें तो नो डाउट भारत का जो भूतकाल रहा है उसको समझने के लिए मनुस्मृति एक महत्वपूर्ण पुस्तक है, ठीक है। दूसरा बात, मनुस्मृति या मनु के जितने भी कानून हैं वो कभी भी भारत में पूर्ण रूप से लागू नहीं हुए। राजाओं ने अपने अपने परिवेश, अपने अपने भौगोलिक सीमाओं के आधार पे, अपने उत्पादन के संसाधन के उपलब्धता पर अपने अपने हिसाब से इस नियम को पालन करें। तो कई बार हमको देखने को मिलता है कि मनु महिलाओं के लिए एक तरफ ऐसा बात कह रहे हैं और दूसरी तरफ उसको कंट्रोल करने की बात कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे महिलाओं के बारे में आप सबने एक श्लोक सुना होगा दैनिक जीवन में कि यत्र नारी पूजयन्ते रमन्ते तस्य देवता, जहाँ पे महिलाओं की पूजा हो, जहाँ पे महिलाओं का सम्मान होता है वहीं पे ईश्वर या देवता का वास होता है। और वहीं पे दूसरी ओर मनुस्मृति में ये भी कहा गया है कि महिलाओं को कंट्रोल करा जाना चाहिए, महिलाओं को सीमित रखा जाना चाहिए, महिलाओं के ये ये गुण धर्म होने चाहिए, इस तरीके से महिलाओं को आ, नाम रखना चाहिए, क्योंकि नाम रखने से लेकर किस तरीके से उनका जीवन को संदर्भित करना है, उनको संरचित करना है, वो सब मनुस्मृति में लिखा हो। वहीं पे हम देखेंगे शूद्रों के बारे में लिखा हुआ है, किस तरीके से उन उनके साथ व्यवहार करना चाहिए, आचार करना चाहिए, अतिथि जैसे घर पे आता है तो किस तरीके से अतिथि का सत्कार करना चाहिए, चाहे वो किसी भी वर्ण का हो। तो ये सब मनुस्मृति में व्याख्यान्वित है। दूसरा महत्वपूर्ण बात यह है कि जो मनुस्मृति है ये कोई देवीय आदेश नहीं है। ये मनु अपनी स्मृतियों के हिसाब से यह बताने की बात कर रहे हैं, अपने सिद्धांतों के हिसाब से ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आचार व्यवहार से कैसे आप स्वधर्म के माध्यम से कैसे मोक्ष पा सकते हैं। और देखिए, मनुस्मृति का जो कोर सिद्धांत है कि व्यक्ति को कैसे आध्यात्मिक बनाया जाए, कैसे वेद का मूल्य दिया जाए, कैसे व्यक्ति अपना स्वधर्म का पालन करते हुए मोक्ष को प्राप्त कर सकता है, किसी भी वर्ण का व्यक्ति क्यों ना हो। नो डाउट हमें ये देखने को मिलता है कि मनुस्मृति में वर्ण के हिसाब से व्यक्ति के कार्य, व्यक्ति के आचार, व्यक्ति के व्यवहार, व्यक्ति का स्वधर्म अलग अलग है।
अब अगर हम ये देखें, देखिए एंशिएंट टाइम में लगभग मनुस्मृति का जो टाइम पीरियड है लगभग आज से तीन हज़ार साल पहले, लगभग ढाई या तीन हज़ार साल पहले ये टेक्स्ट एग्जिस्ट में, एग्जिस्टेंस में आया, व्यवहार में आया या फिर प्रचलन में आया, मगर इसका कहीं पे भी पूर्ण रूप से लागू नहीं हुआ। दूसरा ये है कि देखिए एक अच्छे समाज को चलाने के लिए हमें कानून की जरूरत होती है। जैसे कानून का देखेंगे तो बहुत टाइम तक यही प्रचलित था कि एक आंख के बदले दूसरी आंख, कि अगर किसी ने मेरा बुरा करा है तो सेम उसका भी मैं, उसने मेरा हाथ काट दिया तो मैं भी उसका हाथ काट दूंगा, तो आई फॉर एन आई, ठीक है, आंख के बदले आंख, ऐसा न्याय का सिद्धांत था। मगर यहाँ पे देखिए मनु एक अलग स्वरूप में बात करने की कोशिश करें। अगर आप देखेंगे कि नो डाउट मनु मनुस्मृति में जो ब्राह्मण है उसको एक उच्च स्थान पे रखा गया है, मगर दंड की श्रेणी में अगर हम देखें, अगर कोई मान लीजिए जैसे स्टीलिंग है, चोरी का अगर कोई करता है तो जैसे शूद्र है, अगर वो चोरी करता है तो उसको आठ गुना उसको दंड दिया जाएगा, ठीक है। वहीं पे अगर वैश्य है तो उसको सोलह गुना दंड दिया जाएगा, हर्जाना जो होगा उसको सोलह गुना, क्षत्रिय को बत्तीस गुना और ब्राह्मण को ब्राह्मण को चौसठ गुना या फिर सौ गुना, इस तरीके से बात करा गया। देखिए न्याय में हमेशा एक जो न्याय के सिद्धांत जो आज भी एलएलबी कर रहे हैं या फिर जो सुप्रीम कोर्ट में अपना जज है, सुप्रीम कोर्ट है जो है, वो भी आज भी हमारी जो न्यायपालिका इस तरीके से डिलेमा में रहती है कि क्या हमको जो न्याय है वो जर्नल होना चाहिए, जनरलिस्टिक होना चाहिए या पर्टिकुलरिस्टिक होना चाहिए। कि पर्टिकुलरिस्ट होना चाहिए या जर्नलिस्ट होना चाहिए। कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे कि जर्नलिस्ट मतलब अगर कोई क्राइम करा है इन इनमें से किसी वर्ण ने भी तो सेम सबको पनिशमेंट एक जैसा होना चाहिए, या पर्टिकुलरिस्ट कि हम उस उस व्यक्ति की यथा स्थिति को देखकर हम उसको न्याय दें। तो ये आज भी एक क्वेश्चन का विषय है या फिर डिलेमा में रहता है। तो इन सब चीजों को हमें समझना है। न्याय का कंसेप्शन क्या है मनुस्मृति में, मनुस्मृति है किसके बारे में, क्या ये संविधान है या फिर एक आचार व्यवहार कैसे स्वधर्म का पालन करने वाला एक पुस्तक है, ये चीज हमें समझ।
और दूसरा बात, ये जो स्मृतियाँ हैं, जितनी भी स्मृति हैं, याज्ञवल्क्य स्मृति है, नारद स्मृति है, ये हर 200 साल या 100 साल पे दोबारा लिखी जाती थी अपनी कालखंड परिस्थिति को देखकर। ऐसा नहीं है कि कोई फिक्स्ड है, नो डाउट, मगर ये जितने भी सिद्धांत उठाते हैं, जितने भी सिद्धांतों को ये अपने आ, नीति निर्माण में या फिर आचार संहिता बनाने में उठाते, ये वेद और उपनिषद से ही उठाते, इसमें कोई डाउट नहीं है। और मनुस्मृति को हम हम सबको पढ़ने से एक ये फायदा होगा कि हम भारत के अतीत को हम जान सकते हैं, अतीत में किस तरीके की व्यवस्था थी उसको हम समझ सकते हैं। क्योंकि आ, भारत बेशक एक पॉलिटिकल रूप से या फिर राजनीतिक रूप से एक नहीं था, मगर सांस्कृतिक रूप से भारत एक था और उस संस्कृति में हम मनु के सिद्धांतों को देख सकते हैं। और मनुस्मृति को समझने से हमें अतीत की किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था थी, किस तरीके का नियमन था, वो उस चीज़ों को हम समझ सकते हैं। या किस तरीके की न्याय व्यवस्था थी मनु के समय, या फिर मनु किस तरीके की न्याय व्यवस्था की प्रतिपक्ष रखते हैं, किस तरीके की न्याय व्यवस्था होनी चाहिए इत्यादि। चलिए शुरू करते हैं। इंट्रो के बाद हम देख सकते हैं कि जो प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन है वो हम इतने इन महान विचारकों के सिद्धांतों या फिर स्मृतियों से हम समझ सकते हैं, जिसमें से मनु एक प्रमुख Indian philosopher, Indian administrator, political theorist के रूप में सामने आते हैं। क्योंकि देखिए मनु यहाँ पे एक चीज की बात नहीं कर रहे, यहाँ पे वो प्रशासन की भी बात कर रहे हैं, राजनीतिक की भी बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस की भी बात कर रहे हैं और व्यक्ति के सामाजिक जीवन की भी बात कर रहे हैं। मनुस्मृति बहुत अन्य नामों से जाना जाता है, जैसे कोड ऑफ मनु या फिर मानव धर्मशास्त्र इत्यादियों के नाम से जाना जाता है। अगर हम मनु को अगर हम टाइम लोकेट करने की कोशिश करें, टाइम समय से बांधने, समय में अगर ढूँढने की कोशिश करें तो आज 2023 चल रहा है, इससे लगभग चौथी या पांचवी ईस्वी के आसपास, फिफ्थ या four B C E, before common era, ठीक है, इससे यहाँ पे हम लोकेट कर सकते हैं। और हमेशा जिसे जैसे मैंने शुरू में ही बोला है कि मनु एक व्यक्ति का नाम भी हो सकता है और एक परंपरा का नाम भी हो सकता है।
आगे देखते हैं, मनुस्मृति जो हमारा एंशिएंट टाइम है, जो अतीत है, जो प्राचीन है, उसके बारे में हमारे सामाजिक, न्यायिक और राजनीतिक जीवन के बारे में प्रचुर जानकारी देती है। इससे अच्छी टेक्स्ट नहीं हो सकती हमारे अतीत या प्राचीन समय को समझने के लिए। और क्या है, इसमें जीवन के विभिन्न चरणों, देखिए जीवन जैसे कि आगे हम देखेंगे कि व्यक्ति के चार आश्रम होते हैं, गृहस्थ होता है, बाल्य होता है, वानप्रस्थ होता है। ये सब आश्रमों में दिशा निर्देश व्यक्तियों को और विभिन्न वर्णों को, जातियाँ जिसे कह सकते हैं आज मॉडर्न टाइम में, वर्णों के लिए दिशा निर्देश और कर्तव्य शामिल है। इन सब के बारे में हमें मनुस्मृति में मिलता है जानकारी। मनुस्मृति जो भारतीय कानून है, जो प्राचीन भारतीय कानून था या हिंदू कानून था, उसमें एक महत्वपूर्ण आयाम दिखती है। देखिए, कभी भी जब राजा महाराजा कहीं पे फंस जाते थे तो वो रेफरेंस स्मृतियों से लेते थे कि इसमें मनु ने क्या कहा है ऐसी परिस्थितियों में, इसी परिस्थितियों में नारद ने क्या कहा है, याज्ञवल्क्य ने क्या कहा है। तो ये एक जो मनुस्मृति है वो हिंदू समाज में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है और हिंदू समाज की सभ्यता के मापदंडों को दर्शाती है। अब देखिए, जो मनु का जो योगदान है वो महत्वपूर्ण है। मनु एक पवित्रता की बात करते हैं कि जीवन में पवित्रता कैसे आएगी। दूसरा, हमें जो क्रिमिनल है, अपराधी है, अपराधी जो है उनको कैसे हमें, एक सेकेंड, अपराधियों से कैसे हमें लड़ना है, कैसे उनको दंड देना है, कैसे नियम कानून स्थापित करने हैं, कैसा एक, एक ऐसी सोसाइटी क्रिएट करनी है जो सस्टेन कर सके, आगे अपने स्वरूप में चल सके, स्थायित्व हो, बार बार मार दंगा लूट फसाद ना हो, स्थायी हो, कंटिन्यूअस चलने वाली सोसाइटी क्रिएट कर दे में हमें मनु के योगदान की जो मनुस्मृति है उसमें हमें ये सब देखने को मिलता है। आगे हम देखें जो तो धर्मशास्त्र है वो हिंदू राजनीतिक विचारों में केंद्र में है, एकदम प्रमुख है। जो भारतीय राजनीतिक, अर्थशास्त्र और घरेलू मामले में धर्म, कानून, संस्कृति सहित जीवन के विभिन्न पहलुओं को नियंत्रित करते हैं।
ये व्यक्ति के जितने भी जीव परिप्रेक्ष्य हैं, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो आर्थिक या अर्थशास्त्र से संबंधित हो, घरेलू मामले, धर्म से आधार, धर्म से संबंधित, कानून और संस्कृति से संबंधित सभी पहलुओं को नियंत्रित करने की बात करता है। वह वेद में पाए जाने वाले शाश्वत और अपर्णीय, अपरिवर्तनीय धर्म की शिक्षा देते हैं। ये जो ग्रंथ है जितने भी धर्मशास्त्र से संबंधित है, वो है हमें अच्छे आचरण, कानून की प्रक्रियाओं और तपस्याओं के लिए संक्षिप्त दिशा निर्देश प्रदान करती हैं। और ये जो धर्मशास्त्र हैं, इनका प्रमुख उद्देश्य यही है कि समाज में हर कोई धर्म के अनुसार अपना जीवन व्यतीत करे। और ऐसा माना जाता है कि जो मनु का जो मनुस्मृति है या मानव धर्मशास्त्र है, वो स्वयं मनु को ब्रह्मा ने वर्णित किया था। और मनु ने जो सप्त ऋषि है हमारे, उनको जिसमें भृगु है, उनको इसका ज्ञान दिया। अब हमें यह समझना है कि जितने भी धर्मशास्त्र हैं, उनका एक तो मेन पॉइंट यह है कि वह देवीय उत्पत्ति की बात करते हैं। देवीय उत्पत्ति मतलब डिवाइन से संबंधित करते हैं ये। ये कुछ देवीय है, जो ईश्वरीय है, उसके बारे में बात करते हैं, या फिर उनकी जो स्वीकृति है वो कहाँ से उनको प्राप्त हो रही है, देवीय। आगे देखिए, अनेक प्रकार की स्मृतियां हैं। अठारह धर्म शास्त्रों में से जो मनु की स्मृति है वो सबसे प्रमुख है और सबसे पहली मानी गई है। और ये इस टाइम की है जहां पे ब्राह्मण परंपरा कई हद तक जो श्रावणिक परंपरा है उससे प्रभावित हो रही थी और खतरे में थी। दूसरा, अगर हम मॉडर्न टाइम में देखें तो ब्रिटिश हो गए, महिलावादी हो गई, समाज सुधारक हो गए, इन सबने मानव या फिर मनुस्मृति की आलोचना करी है। ठीक है, उन सब के बावजूद मनु स्मृति महत्वपूर्ण राज्य कैसे कार्य करे, अपनी सेवाओं पर निर्वाह कैसे करे, उन सबका ज्ञान या फिर सिद्धांत प्रस्तुत करती है। और ये इसलिए है कि मनु का कार्य महत्व इसलिए भी रखता है कि क्योंकि यह वेदों पर आधारित है। वो हमेशा जितनी भी स्मृतियां हैं वो अपना सोर्स, जो अपनी जो सिद्धांत है वो कहाँ से ले रही है, वेदों से ले रही है। मगर यहाँ पे ये याद रखना है कि वेद में कहीं पर भी कहीं पर भी वर्ण का जिक्र नहीं है, किसी भी प्रकार की वर्ण व्यवस्था का जिक्र नहीं है। और अगर हम उपनिषद की बात करें तो उपनिषद में केवल दो ही वर्ण हैं, एक ब्राह्मण और एक क्षत्रिय।
आगे हम देखें, अगर हम इसको समराइज करें, जैसे कि आपको लिखना भी होगा एग्जाम में, तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि मनु के योगदान ने प्राचीन भारतीय राजनीतिक और प्रशासनिक विचारों किस को समृद्ध किया है। ठीक है, मनुस्मृति सबसे पुरानी और प्रसिद्ध स्मृति हिंदू कानून पर एक आधिकारिक कार्यों के रूप में कार्य करती है। यहाँ पे देखिए अथॉरिटेटिव है ये, आधिकारिक रूप से, आधिकारिक कार्य के रूप से कार्य करती है और अपने काल के दौरान सामाजिक, जो प्राचीन है, सामाजिक, न्यायिक और राजनीतिक जीवन में अंतर्दृष्टि प्रदान करती है या फिर जानकारी देती है। यह हिंदू समाज और सभ्यता के सामान्य स्वरूप को प्रस्तुत करते हुए जीवन के विभिन्न चरणों में विभिन्न जाति या वर्ण कह सकते हैं कि सामाजिक दायित्वों, जितने भी वर्ण हैं उनके सामाजिक दायित्व, कर्तव्यों का वर्णन करता है। मनु के कार्य ने सामाजिक राजनीतिक संस्थानों को पवित्रता और स्थायित्व प्रदान किया और नागरिक और आपराधिक कानून की पहली संहिता स्थापित की। तो ये कह सकते हैं कि आपराधिक, जैसे कि मैंने बताया आज के टाइम पे तो इंडियन पीनल कोड है, भारतीय दंड संहिता या आचार दंड संहिता, उस समय को जो मनु है उन्होंने सबसे पहले कानून और आपराधिक संहिता उपलब्ध कराई या फिर सिद्धांत दिए। आगे हम बात करें, मनुस्मृति एक आदर्श समाज और मानवीय आचरण की रूपरेखा प्रस्तुत करती है ताकि व्यवस्था और ईश्वर केंद्रीय जीवन की स्थापना की जा सके। यह सामाजिक वर्ग, कर्तव्यों और जिम्मेदारियों के आधार पर व्यक्तिगत व्यवहार को नियंत्रित करने वाले कई कानूनों को प्रस्तुत करता है। और सेम यही पैराग्राफ आपने लिखना है अपने कंक्लूजन में भी। Manusmriti outlines an ideal society and human conduct to establish order and a divine centered life. कितना ब्यूटीफुल लाइन है, इसको आपको लिखना है अपने आंसर में। अब आगे हम बात करें तो जो ये जो स्मृतियां हैं, इनमें जो कानून है, इससे क्या करना है कि अनुशासन स्थापित करना है। पहली विशेषता डिस-, डिसिप्लिन को इंस्टिल करना है। दूसरा, शासकों को वैध आचरण लागू करने के लिए आधार प्रदान करना है कि शासक जो है, जो रूलर्स हैं, उनको प्रिंसिपल्स प्रोवाइड कराने की कैसे एक लॉफुल कंडक्ट होगा।
शासकों को वैध आचरण लागू करने के लिए आधार प्रदान करना, एक तरह से रेफरेंस पॉइंट है ये कि किस तरीके से शासन करा जाए, क्या शास्त्र बोलते हैं इस परिस्थिति के लिए, और व्यक्तियों द्वारा अनिवार्य कर्तव्यों के पालन के माध्यम से एक धर्मी और व्यवस्थित दुनिया सुनिश्चित करना। दूसरा यह है कि जो स्मृतियां हैं ये एक स्थिति को समझती है कि अगर कोई प्रभावकारी राजा नहीं होगा तो मत्स्य न्याय वाला परिस्थिति आ सकता है, मत्स्य न्याय वाली परिस्थिति आ सकती है। तो कानून को प्रभावी रूप से लागू करना, शक्ति का वितरण ठीक स्वरूप से करना और राजा की जिम्मेदारी एक संरक्षण के रूप में बोध कराना इत्यादि पर सलाह या फिर सिद्धांत देने का कार्य करना। आगे हम देखते हैं तो मनुस्मृति क्या कर रही है। मनुस्मृति उस प्रति, अ, उस समय के कालखंड के अनुसार अपने सिद्धांतों को प्रस्तुत करती है। और आज की जो सामाजिक जीवन में या फिर आज का जो समकालीन जो समय है, हो सकता है कि वो मूल्य आज उस स्वरूप में, अ, प्रभावित ना हो, एकदम क्रियान्वित ना हो, क्योंकि वो टाइम पीरियड अलग था जिसमें मनुष्य के द्वारा कार्य किया जाता है। आज के टाइम पे मनी, म-, मशीनों से कार्य किया जाता है। तो वो, वो समय वो अलग था जहां पे मनुस्मृति अपने सिद्धांतों को प्रस्तुत कर रही है, राजा को देवीय अधिकार प्रदान कर रही है कि राज शासन करने का इत्यादि, और ब्राह्मणों को एक उच्च स्थान पे रख रही है और शूद्रों को निम्न स्थान पे रख रही है। तो वो हायरार्की, वो स्ट्रक्चर अलग था। आज के टाइम पे भी हायरार्की है मगर अलग स्वरूप में है। मेरिट के हिसा-, हिसाब से हायरार्की है, टैलेंट के हिसाब से हायरार्की है।
B B B H.
आगे हम अगली विशेषता पे चलते हैं तो मनुस्मृति क्या करती है, एक पैटर्नलिस्टिक, एक पितृ स-, सत्तात्मक समाज की संकल्पना करती है, एक पारिवारिक संरचना को बढ़ावा देती है। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है लिखने के लिए। पुरुषों को अधिकार प्रदान करती है और महिलाओं को उनके यौन विकल्पों में अविश्वास व्यक्त करते हुए अधीनस्थ भूमिका सौंपती है। उनकी बॉडी के हिसाब से उनके कार्य को निर्धारित करती है।
वहीं पे दूसरी ओर देखिए कि जो टेक्स्ट है, जो पुस्तक है, उसमें क्या है, पुरुषों द्वारा अपने परिवार के बाहर की महिलाओं, बाहर महिलाओं की सुरक्षा, कि महिलाओं की सुरक्षा करनी है बाहर वालों से। दूसरा क्या है, उनके साथ एक आचार सम्मान पूर्वक व्यवहार की आग्रह करता है। जैसे मैंने शुरुआत में ही बोला था, यत्र नारी पूजनते रमनते तस्य देवता, जहां पर महिलाओं का सम्मान होता है वहीं पे देवताओं का वास होता है। इस पर जोर देती है और प्रोटेक्ट करने की बात करती है, क्योंकि मनु ने शुरू में ही यौन के हिसाब से, उनके लिंग के हिसाब से उन्हें कमजोर ठहरा दिया है कि महिलाएं कमजोर है, उनका संरक्षण करना जरूरी है, पुरुष की जिम्मेदारी है कि उनको बचाएं
Cut, one, one, one.
इत्यादि। और कई हद तक अंग्रेजों के टाइम तक मनुस्मृति का एक इम्पोर्टेंट रोल था कि वो पारिवारिक मामले, जितने भी उत्तरदायित्व, उत्तराधिकार की जितनी भी समस्याएं हैं कि पिता के बाद कौन, किसका शासन काम, किसकी संपत्ति होगी, उन सब पे हल करना मनुस्मृति के सिद्धांतों से किया जाता था या मनुस्मृति के द्वारा किया जाता था। अब अगर हम बात करें मनुस्मृति की, तो ये अगर हम इसको समरी में बांधने की कोशिश करें तो सबसे पहला तो ये है कि ये देवीय उत्पत्ति की बात करता है, सबसे पहला विशेषता। दूसरी, आधिकारिक, कि हिंदू समाज में एक आधा आधिकारिक रूप से प्रयोग करने वाली पुस्तकों में से एक है। जितने भी मूल्य हैं, जितने भी व्यवहार है, आचरण है, वो मनुस्मृति से आ रहा है।
N.
तीसरा, एक आदर्श समाज की कैसे परिकल्पना करी जाए जो के ईश्वर केंद्रीय हो, उसकी बात करता है। चौथा, एक धर्मी कैसे बना जाए स्वधर्म का पालन करते हुए, स्वधर्म ये शब्द लिख लीजिए, स्वधर्म। पांचवा, ये वह बात करता है कि अगर राजा नहीं होगा, एक जिम्मेदार शासक नहीं होगा, तो क्या है, किस प्रकार की व्यवस्था आएगी, मत्स्य न्याय की जैसी व्यवस्था आएगी जिसमें किसी का भी पालन पोषण नहीं हो सकता है, हर किसी के जीवन की संकट बना रहेगा हर किसी व्यक्ति का। छठा छठा जो है वो पितरात्मक समाज की बात करता है। जो छठा जो समरी हम बता सकते हैं, एक पितरात्मक समाज की बात करता है। सातवां, महिलाओं को नियंत्रण करने की बात करता है। वहीं पे वही दूसरी ओर एक सम्मानजनक व्यवहार की भी आग्रह करता है मनुस्मृति।
आठवां, किस प्रकार से लेन देन, किस प्रकार से उत्तरदायित्ववादी, किस तरीके से प्रॉपर्टी का ट्रांसफर हुआ इत्यादि पर भी बात करता है। वह सिद्धांत या अपने विकल्प प्रस्तुत करता है। एक बार दोबारा से इस चीज को देख लीजिए कि देखिए मनु को सबसे पहला प्राचीन शिक्षकों में से एक माना जाता है, ठीक है। दूसरा क्या है कि जो मनुस्मृति है वो ऐसा माना गया है कि जो ब्रह्मा ने ही उन्हें सुनाई थी, और मनु से फिर जो दस महामुनि हुए हैं या सप्त ऋषि हुए हैं उनको ये कानून सुनाया गया या दिया गया कि विश्व का कल्याण एक व्यवस्थित समाज स्थापित करने के लिए। और आगे देखिए, एक और व्यापक रूप से प्रचलित धारणा यह है कि मनु को यह नियम भगवान ब्रह्मा निर्माता से प्राप्त हुए हैं, जो पाठ के देवीय लेखक होने के सुझाव देते हैं कि ये बोलते हैं कि नहीं ये डिवाइन है, मगर इसको लिखा किसने है? मनु ने लिखा है। ब्रह्मा ने सुनाया है, इनको दिया है और मनु ने इनको लिखा है।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। पिछले लेक्चर में हमने मनुस्मृति के कालखंड और कुछ विशेषताओं के बारे में एक शुरुआती ज्ञान हमने प्राप्त करा। आज हम जो दूसरा लेक्चर है मनुस्मृति और मनु के थॉट्स को लेकर, जिसमें हम जो मनुस्मृति है और किंगशिप और राजा के क्या दायित्व और क्या-क्या उसकी जिम्मेदारी होती है, उसको किस तरीके से शासन करना होता है, उसके बारे में आज हम व्याख्यान करेंगे या फिर अपनी चर्चा आगे प्रारंभ करेंगे। तो जैसा कि आज हम जो करने जा रहे हैं वो मनुस्मृति का टेक्स्ट है। तो सबसे पहले जो टेक्स्ट है मनुस्मृति, इसको आप समझिए। इसके अंदर देखिए बारह अध्याय है। कितने चैप्टर्स हैं? बारह चैप्टर्स हैं और लगभग छब्बीस सौ पिचासी के आसपास इसमें श्लोकास हैं, जिसे बोल सकते हैं वर्सेस हैं। दूसरा क्या है कि ये जो मनुस्मृति है इसके आ, कई सारे वर्जन्स हैं। देखिए संस्कृत में भी है, तो इसका मतलब कोई संस्कृत में एक टेक्स्ट नहीं है, उसके भी बहुत सारे संस्कृत में भी दो तीन अवेलेबल है। तो ये भी बात ध्यान में रखना है। तो मोटे मोटा मोटी तौर पर ये मान के चलते हैं कि इसके अंदर इतन, यहाँ इतने के आसपास श्लोक्स हैं या वर्सेस हैं। और दूसरा, मनुस्मृति को सबसे पहले विलियम विलियम जोन्स ने ट्रांसलेट किया था। तो ये ये बातें आप ध्यान में रखिए। अब देखिए जो फर्स्ट चैप्टर है मनुस्मृति का, जो फर्स्ट चैप्टर है, जो पहला अध्याय है, वो किसकी बात करता है? क्रिएशन ऑफ द वर्ल्ड, कि ये जो दुनिया है, ये जो जीवन है, ये अस्तित्व में कैसे आया। तो सबसे पहले ओरिजिन के ऊपर वो ध्यान आपका लेके जाते हैं। जो पहला अध्याय वो सृष्टि का सृजन कैसे हुआ उसके बारे में बात करते हैं। वहीं पे अगर हम देखें दूसरे चैप्टर्स की, दूसरे चैप्टर में ये बताया गया है कि जो ब्राह्मण है, जिसको आज के टाइम पे हम कह सकते हैं जो अपर कास्ट है, उसका कोड ऑफ कंडक्ट कैसे होगा, किस तरीके से व्यवहार होगा, किस तरीके का आचार होगा, उस उनका आचार और व्यवहार किस तरीके का होगा, उनके बारे में बताया गया है। तो हम देखें कि उच्च जातियों के सदस्य आचरण, ब्राह्मण धर्म में दीक्षा, वैदिक अध्ययन पर केंद्रित छात्र जीवन, विवाह और अनुष्ठानों सहित गृहस्थों की जिम्मेदारियों और बुढ़ापे के कर्तव्यों जैसे विषयों को कवर किया गया है या शामिल किया गया है दूसरे अध्याय में। ये हम देख सकते हैं कि मनुस्मृति एज अ टेक्स्ट। उसके बाद अगर हम सातवें अध्याय को देखें तो the seventh chapter outlines the duties and responsibility of kings. तो सातवें अध्याय में राजा के कर्तव्यों और उत्तरदायित्व की रूपरेखा दी गई है। यह हमारे दृष्टिकोण, अध्ययन के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसको हम डिटेल में देखेंगे। उसके बाद अगर हम देखें आठवां जो अध्याय है उसके अंदर जातियों के लिए दंड संहिता, नागरिक दंड संहिता के बारे में बात करा गया है कि आपराधिक गतिविधियों से किस तरीके से न्याय न्याय किया जाए कास्टों के बीच में। तो एक तरह से आज के समय में जो हमारा कानून व्यवस्था है, जो दंड देना है, उसमें आठवें मनुस्मृति के आठवें अध्याय में criminal proceedings including punishment of punishments for different castes, ये सब दिया गया है। उसके बाद चैप्टर नाइन में अगर हम देखें तो चैप्टर नाइन लगभग लगभग ये property laws, inheritance, divorce, lawful occupation for each caste के बारे में दिया गया है कि आपको किस तरीके से जो संपत्ति है वो किस तरीके से आपको उसका बंटवारा करना है, वो किस तरीके से आपको मिलेगा। संपत्ति कानून के बारे में है, तलाक के बारे में है, आप जिस कास्ट के हैं, जिस वर्ण के हैं, आपके लिए क्या उचित व्यवसाय है, उन सबसे संबंधित सिद्धांत दसवें अध्याय में दिए गए हैं। चैप्टर इलेवन आपका मिस डीड को रिप्रेजेंट करता है, यानी आपको अगर आपसे कुछ गलत हो गया है तो या फिर आपसे कोई पाप हो गया है तो आप उसमें कैसे आपको प्रत्यय पश्चाताप करना पड़ेगा। पेनेंस के बारे में बात करा गया इसमें, पश्चाताप या फिर आप कैसे उस उससे दूर हो सकते हैं, अपने पापों का किस तरीके से प्रायश्चित कर सकते हैं, अपनी भूल को किस तरीके से सुधार सकते हैं। और जो फाइनल चैप्टर, जो ट्वेल्थ चैप्टर है, वो डॉक्ट्रिन ऑफ कर्मा, मतलब कर्म के सिद्धांत को के बारे में बात करता है, रिवर्थ के बारे में बात करता है और आपको कैसे मोक्ष प्राप्त होगा, ये बारहवां अध्याय बात करता है। एक बार फिर देख लीजिए, इसमें बारह अध्याय हैं, लगभग छब्बीस सौ के आसपास श्लोक्स हैं। ये वेरी करता है, अलग-अलग पुस्तक में अलग-अलग जगह पे दिया गया है। विलियम जोन्स ने सबसे पहले इसको ट्रांसलेट करा था इंग्लिश में, और इसके लेखक मनु को माना जाता है, मनु को। और ये बोला जाता है कि मनु को, ब्रह्मा ने मनु को ये सिद्धांत दिए थे, और मनु ने जो सप्त महर्षि है या दस प्रमुख ऋषि हैं, जिसमें से भृगु, उनको ये सिद्धांत उपलब्ध कराए थे या फिर ये सिद्धांत बांटे थे, जिससे का, जिससे सृष्टि का कल्याण हो, सृष्टि निरंतर बराबर स्वरूप में आगे बढ़ सके, सामाजिक सौहार्द बना, बना रहे, यानी समाज स्थिर बना रहे, निरंतर गतिशील हो। ऐसा माना जाता है कि जो मनुस्मृति है वो कई सारे अध्यायों में थी, परंतु इसे बाद जैसे कि ये जो अध्याय हैं ये लॉ को डील, डील करते हैं या फिर विधि से संबंधित हैं, राज व्यवस्था से संबंधित है, प्रशासन से संबंधित है इत्यादि। और इसको बाद में ये बारहवा, बारह अध्याय में इसको समाहित करा गया, ठीक है। और इसमें ये छंद स्वरूप में लिखा गया है, जिसमें से शुरुआती अगर हम देखें तो जो एक डायलॉग है, एक मनु, मनु के जो शिष्य हैं भृगु, उनके बीच में डायलॉग है कि कैसे मनु अपना ज्ञान दे रहे हैं कि कैसे सृष्टि को चलाया जाए, कैसे आगे बढ़ाया जाए। जैसा कि शुरुआत में, कहानी की शुरुआत में मनु द्वारा चार सामाजिक वर्णों में संगठित विश्व और समाज के निर्माण की व्याख्या करी गई कि किस तरीके से चार वर्ण आए, चार वर्ग आए, आगे हम बात करें जिसका जो आज हम देखते हैं कि मॉडर्न डे या फिर कंटेम्प्रेरी टाइम में, जो समकालीन भारत में जो मनुस्मृति है, इसको बोला जाता है कि ये एक सामा जाति आधारित सामाजिक सिद्धांत में निहित है, यदि जाति के आधार पर एक सामाजिकता को बांटता है या सामाजिक वर्ग का निर्माण करता है, जिसमें एक तरीके से जो ब्राह्मण है और जो ब्राह्मण से संबंधित जितने भी वर्ग हैं उनको उच्च स्तर पर या फिर समाज के सबसे उच्च पायदान पे रखता है। यहाँ पे आगे हम देखें कि जो मनु अपनी मनुस्मृति में ये बताने की कोशिश करते हैं ये सिद्धांत कि जो ब्राह्मण है उनको जो डिसिप्लिन है, जो उनका अनुशासन है, उनको बहुत ही सशक्त रूप से उसका पालन करना चाहिए, अपने कर्तव्यों का निर्वाह करना चाहिए, उस पर ज़्यादा एम्फेसिस दिया है। जैसे कि हमने देखा है कि चैप्टर टू से चैप्टर थ्री सिक्स में जो अपर कास्ट ब्राह्मण है उसका कोड ऑफ कंडक्ट कैसा होना चाहिए, व्यवहार कैसा होना चाहिए, उसके रिचुअल्स क्या क्या होने चाहिए, उन सब पे ध्यान दिया है। एक बार हम पहले चैप्टर में देख लेते हैं कि कैसे ओरिजिन ऑफ द यूनिवर्स या ओरिजिन ऑफ द वर्ल्ड का किस तरीके से उन्होंने व्याख्या करा गया है। देखिए, जो मनु है वो ये इस प्रकार की स्थिति की बात करते हैं जहाँ पे कुछ भी नहीं था, एक ऐसा कालखंड जहाँ पे कुछ भी नहीं था, ना कोई जीवन था, ना कोई उत्पत्ति थी, एक तरह से अंधकार का स्थिति थी, अंधकार की स्थिति थी, अंधकार की स्थिति थी, आ, कुछ भी नहीं था, कोई भी उपजाऊ चीज नहीं थी, कुछ भी नहीं था, एक ऐसा समय था। उसके बाद एक दिव्य चेतना आती है जिसको यहाँ पे उन्होंने आ, एक स्वयंभू के नाम से दर्शाया है। वो चेतना एक आती है और उससे सृष्टि का एक मतलब चेतना यानी जो स्वयंभू है वो एक तरह से हम कह सकते हैं एक दिव्य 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 ज्योति एक तरीके से कह सकते हैं, ज्योति, दिव्य ज्योति आती है जिससे ये सृष्टि का निर्माण होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिए, एक तरह से ये देखिए एक लैंड है, लैंड ऐसे ही पड़ा हुआ है, कुछ भी उपजाऊ चीज नहीं है। आप उसे सींचते हैं और उसमें एक सीड डालते हैं और उसमें उसको नर्चर करते हैं, तो उसके बाद उस वो बड़ा होता है, फल आता है। तो सेम है एक ऐसी स्थिति जो अंधकार है, कुछ भी चीज़ नहीं है, डार्कनेस है, ठीक है, उसको समझा नहीं जा सकता, उसको बताया नहीं जा सकता। उसके बाद एक दिव्य ज्योति आती है, एक लाइट आती है और उससे सृष्टि का निर्माण होता है। तो इस प्रकार ये ब्राह्मण ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में जिक्र करते हैं।
दूसरा जो स्वयंभू जो क्रिएशन होने के बाद जो सबसे पहले जो दूसरी चीज़ जो बनाई गई वो जल की उत्पत्ति हुई। ईश्वर की देवीय शक्ति से जल की उत्पत्ति हुई दूसरी। उसके बाद जो देवता हैं, यक्ष हैं, गंधर्व है और मनुष्यों का जन्म हुआ। फिर उसके बाद ये जो उन्होंने अब एक तरह से जिक्र करा, एक डिवाइन डिवाइन थ्योरी देने की कोशिश करी मनु ने कि ब्राह्मण के जो मुख से, मान लीजिए ब्राह्मण है उसके मुख से, ब्रह्मा के जो मुख से, ब्रह्मा के जो मुख से जो है वो ब्राह्मण पैदा हुए, छाती से, ब्रह्मा की छाती से क्षत्रिय, ब्रह्मा के जंघा से वैश्य और पैर से शूद्रों का जन्म हुआ और चार वर्णों का सृजन हुआ। ये चार वर्ण बने। आगे जाके फिर वो कल जो युग है, युगों का प्रारंभ होता है। सबसे पहले सतयुग है। सबसे पहले क्या है? सतयुग। सतयुग जिसमें जो धर्म है वो पूरा है, ठीक है। उसके बाद इसमें कमी आती है सतयुग से। उसके बाद आता है त्रेता युग। त्रेता युग जिसमें से एक जो ये जो हिस्सा है ये कम हो गया। अगर हम देखें जैसे ये चार है तो इसमें त्रेता युग में तीन वो बचते हैं, तो उसके बाद त्रेता युग आता है, त्रेता युग। उसके बाद एक और में कमी आती है, इसको आ, एक और धर्म में कमी आती है, तो फिर द्वापर युग आता है। द्वापर, द्वापर, क्योंकि दो दो धर्म बचे हुए हैं। उसके बाद जब ये इसमें एक और कमी आती है तो एक कली बच जाती है केवल, और एक केवल क्या बचती है? एक कली, जो अब चल रहा है कलयुग। ये समझ गए? तो इसलिए कलयुग। तो इसलिए कई बार नामों में भी आप देखते हैं कि सबसे पहले सतयुग आता है, फिर उसके बाद त्रेता युग आता है, उसके बाद द्वापर आता है, उसके बाद कलयुग आता है। तो ये कल युगों का प्रारंभ हुआ, युगों का क्रिएशन हुआ, और अभी कलयुग स्टार्ट ही हुआ है। जो कलयुग है अभी स्टार्ट ही हुआ है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है।
आगे मनु ने धर्म की कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करी है, विशेषताएं की बात करी है कि धर्म में क्या-क्या होता है। धर्म में धैर्य होता है, माफ़ी होती है, संयम होता है, किस चोरी नहीं करना होता है, स्वच्छता होती है, बंधक बनकर रखें, अपने आप को नियंत्रित करना होता है, यानी अपने मन को बांध के रखें, अपने आप को स्थिर रखें, बुद्धि होती है, ज्ञान होता है, सत्य होता है, और अपन उस व्यक्ति के अंदर किसी भी प्रकार का क्रोध नहीं होता, क्रोध नहीं होता है। सारे धर्म के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। आगे हम देखें, धर्म के पांच बुनियादी नियमों पर चर्चा की गई है मनुस्मृति में। पांच बुनियादी नियम कौन-कौन से हैं जो सद्गुण के सकारात्मक परिणाम के रूप में कार्य करते हैं, मतलब व्यवहार में दिखते हैं सद्गुण, जैसे वेद, पवित्र ग्रंथ का पढ़ना, स्मृति, याद की गई शिक्षाओं की परंपरा, सदाचार, अच्छा आचरण और व्यवहार। अंतिम जो है पांचवा, स्वस्य च प्रिय आत्मन, स्वयं के विवेक की आत्म संतुष्ट। इसके अतिरिक्त यहाँ पांच प्रमुख नैतिक सिद्धांतों पर जोर देता है। जो नैतिक सिद्धांत हैं, मॉरल सिद्धांत कौन-कौन से हैं? अहिंसा, सत्यवादिता, नैतिक धन, नैतिक रूप से धन अर्जित करना या नैतिक धन अर्जित अर्जन, अनैतिक तरीके से नाजायज धन अर्जित करने से बचना, अनैतिक रूप से बचना मतलब किसी भी तरीके की मन वचन कर्म में पवित्रता बनाए रखना, अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करना। तो ये पांच नैतिक सिद्धांतों पर जोर देती है मनुस्मृति। और आज आप देखेंगे कि आज के टाइम पे भी ये सिद्धांत बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये, ये जो कंटेम्प्रेरी जो टाइम है, समकालीन जो समाज है, उसके अंदर भी ये बहुत जरूरी है। तो हम सब देखें तो ये ज़्यादातर क्या कर रहा है, ये व्यक्ति को नैतिक बना रहा है और समाज के प्रति व्यक्ति में एहसास दिला रहा है कि आप जो व्यक्ति है वो ऋणी है। ऋणी किसका है? अपने माता पिता का है, अपने पूर्वज का ऋणी है और उसे वो ऋण चुकाना है, फिर उसका ऋण उसके बच्चे। तो एक समाज के प्रति भागीदारी और एक, एक ऋणी व्यक्ति का निर्माण कर रहा है और व्यक्ति इन नैतिक सिद्धांतों पर जोर दें, उसी के हिसाब से अपना जीवन यापन करें और ये सद्गुणों को अपनाएं, इन सभी सद्गुणों को अपनाएं।
अगर हम ध्यान से देखें जो मनुस्मृति है वो वास्तविक तौर पे क्या प्रतिबिंबित करता है, एक धर्म के आदर्श सिद्धांतों को रेखांकित करता है, ठीक है। और जो विद्वान है उनके लिए एक चर्चा के भी रूपे, चर्चा के विषय के लिए यानी एक संदर्भ के रूप में काम करता है कि आ, हम आ, आगे सिद्धांत निर्माण करने के लिए हम कौन-कौन से संदर्भों या फिर कौन-कौन से हम पुस्तकों को रेफर करें। दूसरा हम देखें कि जो मनुस्मृति है, जैसा कि हम इतिहास में पढ़ते आए हैं कि कई बार ब्राह्मण और क्षत्रियों के बीच में हमेशा से एक द्वंद्व का विषय रहता है, एक लड़ाई का विषय रहता है। और मनुस्मृति में यही चीज़ को एक तरीके से बांधा गया है कि कैसे ये जो ब्राह्मण और क्षत्रिय समाज है, इन दोनों को कैसे एक साथ लेके आया जाए, एक, एक गठबंधन किस तरीके से या एक गठबंधन को कैसे बढ़ावा दिया जाए इत्यादि। और जो मनुस्मृति है वो एक तरीके से जो हमारे पुराने जो नियम कानून है उसको कैसे एक वैधानिकता प्राप्त उपलब्ध कराती है या फिर वैध बनाती है कि इस तरीके की व्यवस्था होनी चाहिए, इस पे जोर देती है, पुरानी व्यवस्थाओं को मजबूत करती है।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। तो पिछली कक्षा में हमने, पिछले वीडियो में हमने मनुस्मृति के चैप्टर वाइज हमने कवर को करने की कोशिश करी, जिसमें ट्वेल्व चैप्टर्स हैं और लगभग सत्ताईस सौ के आसपास वर्सेस हैं, छंद हैं या फिर श्लोक्स हैं। आज हम आ, राजा के दायित्व और किंगशिप के बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले हमें वर्ण व्यवस्था या वर्ण सिस्टम पे एक बार समझना है कि वर्ण व्यवस्था को क्या, क्यों सपोर्ट कर रहे हैं मनुस्मृति मनुस्मृति या फिर वर्ण व्यवस्था पर क्यों इतना जोर दे रहे हैं। अब देखिए, जैसे कि आगे हम देखेंगे जो डिवाइन किंगशिप का आइडिया लेके आते हैं कि यानी जो जो राज्य है और जो किंग है वो उसका जो बैक पॉइंट है या फिर जो उसको जो शक्ति मिल रही है वो कहाँ से मिल रही है, उसको देवीय ओरिजिन से मिल रही है। देवीय मतलब देवीय साधनों से उसको वो शक्ति मिल रही है कि वो शासन करे, यानी डिवाइन ओरिजिन ऑफ किंगशिप की बात कर रहे हैं। डिवाइन मतलब दिव्य। वो ये नहीं बात कर रही कि हाँ यहाँ पे लोगों के बीच में एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट हुआ है जिससे एक राजा चुना गया है, नहीं, राजा को क्या है उसको अपॉइंट करा गया है को गॉड के द्वारा या फिर जो ईश्वर है उसके द्वारा उसको अपॉइंट करा गया है और वो शासन करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिवाइन ओरिजिन मतलब दिव्य दिव्य आधार पर ये बोला जाता है कि राजा शासन करेगा। वहीं पे अगर हम देखिए जो वर्ण व्यवस्था है, जो वर्ण सिस्टम है, उसके अंदर भी जो समाज होगा उसको भी चार वर्गों में बांट दिया गया है। और इन चार वर्गों को इसीलिए इस इन चार वर्गों में बांटने का भी आधार क्या है, वो भी दिव्य आधार है। जैसे ब्रह्मा को ब्रह्मा के मुख से ब्राह्मण उत्पन्न हुए, छाती से क्षत्रिय, थाई से वैश्य और फीट से शूद्र। तो ये भी एक तरह से ब्रह्मा के चार शरीर के चार पार्ट हैं, तो उसी से ये वर्ण व्यवस्था की संकल्पना रची गई या फिर ली गई। और इसको भी क्या ठहराया गया, एक डिवाइन दिव्य चेतना के स्वरूप में ठहराया गया। और ये बोला गया मनुस्मृति में कि हर कोई व्यक्ति अपने अपने वर्ण के अंदर ही अपना कार्य करे। इससे क्या होगा कि जो स्पेशलाइजेशन ऑफ नॉलेज है वो वो रहेगा, नॉलेज प्रिजर्व रहेगा। यहाँ पे देखिए कंटेक्स्ट समझना थोड़ा इम्पोर्टेंट है। देखिए ये जो कंटेक्स्ट है, जो मनुस्मृति का जो कंटेक्स्ट है, आज से लगभग 2600 साल पहले, जहाँ पे आपके पास क्या है, सोर्सेज नहीं है। क्या है, सोर्सेज नहीं है किस चीज़ के लिए, नॉलेज को प्रिजर्व करने के लिए, यानी पेपर्स का पेपर्स नहीं आए हुए हैं, इंटरनेट नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें नहीं है जिससे आप नॉलेज को प्रिजर्व कर सकते हैं। जैसे आज के टाइम पे तो हम आ, नेट पे डाल सकते हैं, पीडीएफ बना सकते हैं, हार्ड ड्राइव में स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो उस समय ऐसा नहीं है। तो वहाँ पे है क्या, वर्ण वर्ण को क्रिएट कर दिया गया, चार वर्ण को। अब क्या है, इन वर्ण, ये जो कास्ट है, ये जो वर्ण है, इसी के अंदर नॉलेज भी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई कुम्हार है तो उसको जो जितना भी कुम्हार का जितना भी नॉलेज है वो उस कास्ट के अंदर है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे पास कोई ऐसे साधन नहीं है जिससे हम नॉलेज को प्रिजर्व कर सकते हैं। तो कास्ट या वर्ण जो है वो नॉलेज को प्रिजर्व करेगा, ठीक है। तो पहला हो गया नॉलेज को प्रिजर्व करना, नॉलेज को बचाए रखना, ज्ञान को बचाए रखना। दूसरा हो गया नॉलेज को एक्सपेंड करना, जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, उसको समृद्ध करना। तो ज्ञान को समृद्ध कैसे करा जा सकता है? स्पेशलाइजेशन से। एक पर्टिकुलर फील्ड के अंदर ही आप हमेशा घूम रहे हैं, स्पेशलाइजेशन, एक चीज़ के ऊपर आपने रिसर्च कर लिया, तो जो एक जो वर्ण जो वर्ण है, एक पर्टिकुलर वर्ण है, जैसे ब्राह्मण हो गया, तो वो एक पर्टिकुलर चीज़ पे ही अपना फोकस कर रखा है, जो है ज्ञान, लर्निंग। तो उससे क्या होगा, इससे स्पेशलाइजेशन आएगा, ठीक है। दूसरा क्षत्रिय, तो इससे जो क्षत्रिय जो युद्ध नीति है उसके अंदर उत्कृष्टता प्राप्त होगी। तो दूसरा ट्रेड में अगर कोई व्यक्ति ट्रेड में शामिल है और ट्रेड कर रहा है और वो बार बार कर रहा है, तो उसके अंदर फिर उस उत्कृष्टता या जो परफेक्शन है वो आएगा। सेम शूद्र, शूद्र का मतलब ये होता है कि सर्विस प्रोवाइडर, ये जो तीन वर्ण है इनको असिस्ट करना, ठीक है, असिस्ट करना इन टर्म्स ऑफ लेबर, अब फॉर एग्जांपल जैसे ब्राह्मण है, ब्राह्मण अगर सारा काम अपना वो स्वयं करेगा तो उसके पास अपना जो नॉलेज क्रिएशन के लिए वो टाइम कम बचेगा। फॉर एग्जांपल जैसे विद्यार्थी जीवन में देखिए, विद्यार्थी जीवन में आप सब केवल पढ़ने पे ज़्यादा फोकस करते हैं। आपके जो डेली मर्रा के जो काम है, जो जो डेली के जो काम है वो माता पिता कर देते हैं, कपड़े हो गया तो वो कई बार माता पिता या मशीन में डाल देते हैं, जो भी है। तो आपके पास टाइम बचता है किसके लिए? नॉलेज के लिए, ज्ञान प्राप्त करने के लिए। तो सेम उसी तरीके की व्यवस्था थी, मगर यहाँ पे ये हमें ये समझना है कि जो वर्ण व्यवस्था है इसका कोई संदर्भ है, संदर्भ मतलब कॉन्टेक्स्ट है, ये नहीं कि ये अपने आप आया है। और ये किसी भी तरीके से ये नहीं है कि अगर कोई उच्च कुल में है, ब्राह्मण है, तो उसको ये अधिकार मिल जाता है कि वो बाकी के जो नीचे जो जो क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं, शूद्र हैं, इनको दबाए। नहीं, ये अपना काम करेगा, ये बाकी अपना अपना काम करेंगे। तो हर किसी की डिग्निटी है, ठीक है। और हम सब देखेंगे अगर वर्ण जो मनुस्मृति में है तो ब्राह्मण को एक श्रेष्ठ पायदान पे रखा गया है, क्योंकि वो नॉलेज को क्रिएट करने वाले हैं। और हर किसी समाज का, हर किसी समुदाय का जो नॉलेज जिस जो क्रिएट करता है, जो पढ़ा लिखा वर्ग है, वो हमेशा उच्च पायदान पे रखता है, ठीक है। मगर इसका अर्थ ये नहीं है कि उसको ये अधिकार मिल जाता है कि वो कुछ भी करे, ये अधिकार नहीं है कि वो कुछ भी करे, वो अपने नॉलेज को क्रिएट करे, ठीक है। और दूसरा क्या है कि कई बार जो मनुस्मृति इस पर फोकस करती है कि डिवीज़न ऑफ लेबर हो, डिवीज़न ऑफ लेबर, कि हर व्यक्ति को अगर सारा काम एक व्यक्ति कर रहा है या फिर हम क्लासेस में डिवाइड करके जो काम है उसको बांट दें, तो उससे क्या होगा कि जल्दी भी काम हो सकता है, एक सोसाइटी परफेक्ट तरीके से वर्क कर सकती है, ठीक है। अब देखिए वर्ण के अंदर शादी की व्यवस्था देखिए, वर्ण के अंदर शादी क्यों करना चाहिए था। देखिए आज तो हमारे पास मॉडर्न टाइम है, आज आप कुछ भी सीखना हो तो आप यूट्यूब से या फिर जो भी ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है, बुक्स अवेलेबल हैं। पहले तो बुक्स नहीं थी ना, बुक आज तो बुक अवेलेबल है। तो क्या है, आज आप कुछ भी सीख सकते हैं, इंजीनियरिंग पढ़ सकते हैं, डॉक्टरी पढ़ सकते हैं, सब चीज़ पढ़ सकते हैं बुक्स के माध्यम से, किताब के माध्यम से। मगर देखिए यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि पहले टाइम पे ऐसा नहीं था। जैसे फॉर एग्जांपल कोई क्षत्रिय कुल की जो महिला है, जो जिन्होंने अपना परिवार तो बचपन से ही क्षत्रिय कुल को देखा है, तो उनका जो शादी होगा जो क्षत्रिय कुल में होगा तो वो जल्दी से अडेप्ट कर पाएंगी चीज़ों को। तो इसलिए ज़्यादातर ये जो व्यवस्था आई कि नहीं कुल के अंदर या फिर वर्ण के अंदर ही शादी होगा, तो ये व्यवस्था इसलिए थी कि उसको ज़्यादा एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा। वो जानती है जो जो क्षत्रिय जो कुल है, जो क्षत्रिय जो वर्ण है, उसकी आदतें, उनका व्यवहार सब तरीके से जानती है। अब वो किसी और समुदाय में जाएगी, जैसे वैश्य में जाएगी, तो उसको एडजस्ट करने में प्रॉब्लम होगा। मगर आज के टाइम पे, मॉडर्न टाइम में ये ये थ्योरी वर्क नहीं करता है, क्योंकि आज के टाइम पे तो सारा कैपिटलिज्म है, इंडस्ट्रियलाइजेशन है, तो सब एक ही तरह से वर्क कर रहा है, ठीक है। तो ये उस टाइम का था जहाँ पे नॉलेज सीमित था, बहुत सारी सीमितताएँ थी।
तो यहाँ पे हम यही कह सकते हैं मनु बिलीव्स इन चतुर्वर्णा थ्योरी, ठीक है। जो चतुर्वर्ण है, जो चार वर्ण है, उस थ्योरी पे वो विश्वास रखते हैं, आप बिलीव करते हैं। और इसका ओरिजिन क्या है? इसका ओरिजिन है डिवाइन, डिविनिटी, कि जो ब्रह्मा के जो एग्जाम्पल लेते हैं कि मुख से, छाती से, जांग से, फीट से, उसका वो एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए Manu Manusmriti thus acknowledges and justifies the caste system as essential for order and stability of the society. देखिए एक ऑर्डर क्रिएट करना मतलब सो, एक सोशल ऑर्डर, एक, एक कानून व्यवस्था बनी रहे, और दूसरा क्या है, स्टेबिलिटी, स्थायित्व, स्टेबिलिटी, इन दोनों को चलाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए हमें ये चतुर्वर्णा सिद्धांत की जरूरत है, ऐसा मनुस्मृति बोलती है। अब जब हमने वर्ण व्यवस्था के बारे में बात कर लिया तो नेक्स्ट जो टॉपिक आता है राज्य की उत्पत्ति। अब देखिए मनु का जितना भी आधार है, फॉर एग्जांपल अगर हम देखें मनुस्मृति को भी देखें तो मनुस्मृति, मनु ये बोलते हैं कि ये ब्रह्मा के द्वारा मुझे प्रदान करा गया और मैं भृगु को प्रदान कर रहा हूँ, ठीक है, भृगु ऋषि को, किसके लिए? मानव कल्याण के लिए। तो राज्य की उत्पत्ति के बारे में हम बात करते हैं। देखिए राज्य की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है, ओरिजिन ऑफ स्टेट जो है, वो ये मान के चलते हैं कि एक मत्स्य न्याय वाली स्थिति थी, मत्स्य न्याय वाली स्थिति थी, इससे बचने, मत्स्य न्याय का मतलब ये होता है कि लॉ ऑफ द जंगल या फिर लॉ ऑफ द ओशन, कि छोटी मछली बड़ी आ, बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है और वही उसके लिए न्याय है। तो उस स्थिति से बचने के लिए जो एकदम केओस की स्थिति थी, हर कोई माइट इज राइट में जो ताकतवर था वो जो निम्न लोगों या छोटे लोगों को या फिर कमज़ोर लोगों को ख़त्म कर देता। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए राज्य की संकल्पना प्रस्तुत करी गई, राजा की ज़रूरत को महसूस करा गया। जैसे लिखा हुआ है कि प्राकृतिक स्थिति में अवस प्राकृतिक प्रकृति की स्थिति में अवस्था में और अव्यवस्था, ठीक है, और अराजकता थी, क्योंकि मानव आचरण नियंत्रित करने वाली कोई इकाई नहीं थी। मानव का जो आचरण है, जो मानव को कंट्रोल करना है, ह्यूमन को कंट्रोल करने वाली कोई एजेंसी नहीं थी, ठीक है। इसीलिए इस जो ये जो टाइम था जहाँ पे कोई एजेंसी नहीं थी, अब थोड़ी देर के लिए अगर हम देखें कि एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ पे कोई भी कुछ कर रहा है तो किसी को कोई दंड नहीं मिलेगा, तो अराजकता फैल जाएगी एक तरीके से। तो ऐसी व्यवस्था थी जिसको डार्क एज करा गया, डार्क एज बोला गया ह्यूमन हिस्ट्री में। और उसके बाद सबने जो लोग हैं उन्होंने ब्रह्मा से गुहार लगाई कि इस अवस्था से राहत मिले या फिर तो ब्रह्मा ने क्या एक किंग प्रोवाइड कराया जिसको मनु कह सकते हैं, या फिर एक किंग आया जिसने एक ऑर्डर और स्टेबिलिटी क्रिएट करा, ठीक है। तो इस तरीके से डिविनिटी के डिविनिटी का आधार लेते हैं या फिर दिव्य चेतना का आधार लेते हैं राज्य की उत्पत्ति के लिए। यहाँ पे ये हॉब्स लॉक रूसो की तरह नहीं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट किस टर्म्स में होता है कि अगर राजा हमें ये चीज़ प्रोवाइड कराएगा, हमारी प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ अगर हमारी सिक्योर करेगा या फिर प्रोटेक्ट करेगा हमारी लाइफ को, तो हम राजा को उसके बदले हम अपना अनाज या फिर पशुधन में से कुछ देंगे, ठीक है। और आगे हम देखें तो मनु ये बिलीव करता है कि राज्य का जो उत्पत्ति है ना, केवल और केवल Economic कंसिडरेशन में नहीं है। मतलब केवल राज्य की उत्पत्ति इसलिए नहीं हुई है कि आर्थिक विकास करने के लिए, ठीक है, आर्थिक विकास करने के लिए नहीं हुई है या कल्याण करने के लिए नहीं हुई है। उसकी जो उत्पत्ति हुई है राज्य की, वो इसलिए हुई है कि जो मानव के अंदर जितनी भी जो इनहेरेंट टेंडेंसीज हैं, जो बुरी चेतनाएं हैं या जो बुरे बुरे इरादे हैं या फिर जो बुरा विचार है और जो उसके बुरे कर्म है, उसको कंट्रोल करने के लिए और ह्यूमैनिटी को आगे बढ़ाने के लिए राज्य की उत्पत्ति हुई है। तो जो राज्य की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है वो इस तरीके से मनुस्मृति बताती है। हमने देखा राज्य की उत्पत्ति किस तरीके से एक डिवाइन ओरिजिन के स्वरूप में हुई है मत्स्य न्याय से बचने के लिए। दूसरा है किंगशिप। किंगशिप कैसे आया? तो मनु ने, मनु इसके लिए भी वो divine origin of the kingship की बात करते हैं कि जो देवता हैं, जो गॉड गॉड्स हैं, उन्होंने किंग्स को क्रिएट करा, उनको बनाया या उनको भेजा स्वर्ग से, ठीक है, किसके लिए? To serve the people of their region, कि जो जो जहाँ जहाँ के लोग हैं वहाँ के अपने नागरिकों को आ, सुरक्षा करे, सेवा प्रदान करे इत्यादि के लिए। ये जो पहला सिद्धांत है किंगशिप का, हम ये देखते हैं कि जो गॉड्स हैं, जो भगवान है, जो देवता है, वो किंग्स को नॉमिनेट कर रहे हैं, ठीक है। तो किंग के जो राजा है उसके पास अथॉरिटी या फिर शक्ति कहाँ से आ रही है, जो पावर है वो कहाँ से आ रही है, वो कहाँ से आ रही है? गॉड्स से आ रही है, ठीक है, ना कि जनता से आ रही है। यहाँ पे देखिए ये जो एंशिएंट में क्या समझ में आ रहा है कि जनता से राजा को शक्ति नहीं प्राप्त हो रही, कहाँ से मिल रही है? गॉड से आ रही है। मगर हम देखेंगे आज के जो टाइम में अगर देखेंगे आधुनिक लोकतंत्र में, तो हम देखते हैं क्या, जो जनता के द्वारा शक्ति प्राप्त हो रही है राजा को, ठीक है, राजा को कहाँ से हो रही है? जनता के द्वारा। उसको वोट डालती है तो वो प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति बनते हैं या एमपीज बनते हैं या मिनिस्टर्स बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एकदम ही अलग है कि उसको जो शक्ति राजा को प्राप्त हो रही है वो कहाँ से प्राप्त हो रही है? गॉड से मिल रही है।
अब देखिए दूसरा अगर हम देखें कि देखिए जो जो राजा है वो जर, ज़रूरी है कि वो मानव स्वरूप में ही होगा मानव समाज में तो, ठीक है। तो उसके अंदर जो गुण होंगे वो भगवान के जैसे होंगे, अच्छे गुण होंगे। आगे हम देखिए जो मनु यही बात करते हैं आगे कि जो अच्छे गुण होंगे, जो क्वालिटीज़ होगी वो राजा की कहाँ से होगी, वो भी डिविनिटी की वाली क्वालिटी होगी, जैसे इंद्र की क्वालिटी होगी, वायु की क्वालिटी होगी, यम की क्वालिटी होगी, रवि की, अग्नि की, चंद्र की इत्यादि की। तो ये जो जो राजा के अंदर जो क्वालिटी होंगी या फिर जो गुण होंगे वो किसके होंगे, देवताओं के गुण होंगे। आगे हम देखें the this divine creation of the king was intended to foster social harmony, peace and overall welfare in the society. राजा की इस दिव्य रचना का उद्देश्य, जो राजा ये जो दिव्य जो उसको चेतना मिली है राज्य करने की, का उद्देश्य क्या है, समाज में सामाजिक सद्भाव, शांति और समग्र कल्याण या विकास को बढ़ावा देना था। जो ये जो डिविनिटी जो मिली है ना, जो आधार हम दे रहे हैं, ये जो आधार कि डिवाइन ओरिजिन ऑफ किंगशिप, वो इसके लिए दे रहे हैं, ना कि ये नहीं है कि राजा को ये राज्य मिल गया तो इसका मतलब वो ये नहीं है कि वो निरंकुश बन जाए, अपने प्रजा को सताए, तंग करे, ये नहीं है। उसको केवल इस कार्य के लिए ये शक्ति मिली है, समाज में सामाजिक सद्भाव बढ़े, शांति स्थापित करे, समग्र कल्याण को बढ़ावा दे। देखिए यहाँ पे समग्र कल्याण का मतलब ये है कि जितने भी वर्ण हैं, ये नहीं है कि एक ही वर्ण का विकास करना, नहीं, सभी का, ठीक है। अब देखिए राजा के कर्तव्य एवं कृत्य, duties and function of the king. King के फंक्शन को आगे हम करेंगे, क्या मेन मेन फंक्शन है, कर्तव्य क्या है। देखिए सबसे पहला जो कर्तव्य है वो क्या है कि अब एक ऐसे राज्य का निर्माण करना जिसमें क्या हो, लोग अच्छे हों, मतलब संत की तरह हों लोग, ठीक है। दूसरा क्या हो, वहाँ की जो प्रजा है उसकी जो हेल्थ है वो अच्छा हो, अबेंडेंट ऑफ एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर है, जो अबेंडेंट ऑफ एग्रीकल्चर मतलब वहाँ पे जो कृषि है, खाद्यान्न की किसी भी तरीके की समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जो व्यवहार होगा वो पोलाइट होगा, जितने भी नागरिक हैं वो विनम्र होंगे और फियरलेस सिटीजन्स होंगे कि अगर उसे राजा के ऊपर भी क्वेश्चन करना है तो उसे किसी प्रकार का संकोच नहीं करना होगा, ठीक है। वाणिज्य रूप से संपन्न होगा, कृषि संपन्न होगी, तो एक ये अच्छे किंगडम की ये निशानी है, ठीक है। तो राजा की ड्यूटी भी क्या होती है, जो प्राइमरी ड्यूटी यही होती है कि जो जितने भी वर्चुअस लोग हैं, जो सद्गुणी व्यक्ति हैं, उनको उनको, उनका सम्मान करे, उनको प्रोटेक्ट करे और जितने भी गलत कार्य करने वाले हैं उनको पनिश करे। ठीक है, तो राजा का मेन कर्तव्य ये हो गया। फिर उसके बाद क्या होता है, जो राजा है, जो सुप्रीम ड्यूटी और क्या हो गया, जो असहाय लोग हैं समाज के, जैसे फॉर एग्जांपल वो जो वनरेबल हैं उनको उनको उनकी मदद करना, जितने भी असहाय लोग हैं, जैसे जो अनाथ हो गए या फिर जो विधवा हो गई, इन सबको सहायता प्रदान करना या फिर उसकी रक्षा करना। आगे हम देखिए जो मनु ने पांच तरीके के फंक्शंस को बताया है। उससे पहले हम एक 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 चीज़ ये कर लेते हैं कि देखिए मनु भी ना राज्य के सप्तांग सिद्धांत पे बिलीव करता है। Seven principle of the states. तो ये जो सात सिद्धांत है इसमें वो विश्वास रखते हैं। सबसे पहला क्या है, स्वामी है, स्वामी, स्वामी। दूसरा क्या है, जनपद, जनपद जिसको बोल सकते हैं टेरिटरी एंड पीपल, ठीक है। उसके बाद है दुर्ग, ठीक है। उसके बाद है कोष, दुर्ग का मतलब होता है फोर्ट्स, ठीक है। उसके बाद है कोष, ट्रेजरी, उसके बाद है दंड, उसके बाद है मित्र, ठीक है। तो इन सात सिद्धांतों पे वह विश्वास रखता है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, पे एक एक रह गया इधर अमात्य, अमात्य, ठीक है। तो स्वामी, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड और मित्र। तो ये सेवन सिद्धांतों की संकल्पना मनुस्मृति भी करती है, जिसको कौटिल्य ने भी यूज कराई, ध्यान रखिए, इन्हें कौटिल्य भी यहीं से डिराइव कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि हमने अभी पीछे जो राजा के गुण के बारे में बात करें तो वो हाई मॉरल होना चाहिए, वो सभी चीज़ों से ऊपर होना चाहिए, एक दृढ़ संकल्पी व्यक्ति होना चाहिए, अच्छा व्यक्ति होना चाहिए, ईश्वर के समान उसके गुण होने चाहिए, देवताओं वाले गुण होने चाहिए, ठीक है। न्याय करे तो निष्पक्ष होकर करे, तो ऐसे राजा की क्वालिटी होनी चाहिए। फिर उसके फंक्शंस की बात करें तो देखिए यहाँ पे जो जो राजा के जो कर्तव्य हैं, जो फंक्शंस हैं, जो कार्य हैं, वो मेजरली पांच इंपॉर्टेंट जो कार्य हैं। सबसे पहला है दंड नीति, ठीक है, दंडित करना, ठीक है। दूसरा है कर लगाना, ठीक है। तीसरा है जस्टिस एंड जुडिशियल सिस्टम, चौथा है इंटर स्टेट रिलेशन, पांचवा है मोरालिटी एंड रिलीजन।
आगे हम देखें तो मनु के अनुसार क्या है, राजा के जो महत्वपूर्ण जो कार्य या भूमिका वो क्या है, दंड देना, पनिश करना लोगों को, ठीक है। दूसरा क्या है, उसी और जो अपने लोग हैं उनको प्रोटेक्ट करना, अपने नागरिकों को प्रोटेक्ट करना, ठीक है, प्रोटेक्टिंग सब्जेक्ट्स, ठीक है। एंड उसके बदले में, इन सब के बदले में उसको खाद्यान्न प्राप्त करना, ठीक है, एक मैरिज पार्टनर उसको इसी स्वरूप में उसे मिलना, ठीक है, इत्यादि। आगे हम देखें जो किंग जो है वो क्या सबसे पहले क्या करेगा, जो कास्ट, जो वर्ण वर्ण का जो हारमोनी है कि जो वर्ण व्यवस्था बनी रहे, किसी प्रकार का करप्शन ना हो, क्योंकि देखिए करप्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो करप्शन है, जो भ्रष्टाचार है, वो इस तरीके से मनु प्रभाषित करते हैं कि जैसे एक मछली है ओशन के अंदर, समुद्र के अंदर में, तो वो मछली कब पानी पीती है कब नहीं पीती है वो पता नहीं चलता। तो सेम करप्शन भी सम राज्य के अंदर बहुत इम्पोर्टेंट होता है कि हम कैसे इसको समझें, कैसे इसको इससे हम लड़ें। तो करप्शन से लड़ना, उसके बाद क्या है, जो सोशल लाइफ को रेगुलेट करना, जो सामाजिक जीवन है उसको रेगुलेट करना, ये नियंत्रित करना, सभी के लिए सेफ्टी इंश्योर करना, ठीक है, अपहोल्ड लॉ एंड ऑर्डर, कानून व्यवस्था बनाए रखना, प्रिवेंट रॉबरी, किसी प्रकार की रॉबरी ना हो, चोरी ना हो, चोरी चकारी ना हो। दूसरा प्रोटेक्ट प्राइवेट प्रॉपर्टी, देखिए यहाँ पे प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी प्रोटेक्ट करनी है। रिवॉर्डिंग डिजर्विंग इंडिविजुअल, जो अच्छे व्यवहार है, जो धार्मिक लोग हैं, जो उच्च मॉरल के लोग हैं, तो उनको रिवॉर्ड्स देना, उनको सम्मानित करना, वस्तुओं की प्राइस को कंट्रोल करना, ठीक है, प्रिवेंट फूड अल्ट्रेशन, तो जो फूड में जो अडल्ट्रेशन है, मतलब जो मिलावटें हैं उसको ठीक करना या फिर नहीं होने देना, ठीक है। आ, जो वेट है, जो नाप तोल पूरा हो, तो देखिए एक तरह से समग्र रूप से राजा की कार्य हर हर पक्ष में जो जीवन के, तो राजा का कर्तव्य है कि उन सब चीज़ों को इंश्योर करना। अब अगर हम देखिए दंड नीति को जैसे सबसे पहले पे रखा गया, देखिए जो जितना भी ancient in Hindu Indian political thought है, दंड नीति उसमें सबसे प्रभावपूर्ण है, जैसे कौटिल्य भी इसके बारे में। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो लॉज हैं, ठीक है, laws governing punishment for crime and the administration of states, कि देखिए जो दंड नीति है वो किसके लिए ज़रूरी है, एक तरीके से अपने गवर्नेंस के लिए, कानून को क्रियान्वित करने के लिए दंड नीति की आवश्यकता है। स्टेट जो प्रशासन है सुचारू रूप से चला रहे, चलता रहे। यहाँ पे देखिए जो जो दंड नीति का जो आधार लेते हैं मनुस्मृति या मनु, वो ये बोलते हैं कि जो मानव का जो व्यवहार है वो क्या है, इनहेरेंटली करप्ट है, ठीक है, स्वाभाविक रूप से क्या है, करप्ट है। And he believes that punishment was essential to instil discipline, कि वो ये मानते हैं कि जो मनुष्य का जो व्यवहार है जो कि भ्रष्ट है वास्तविक रूप से, स्वाभाविक रूप से, तो हमें दंड का सहारा लेकर इनको अनुशासित किया जा सकता है या फिर दंड एक माध्यम बन सकता है जिससे मानव का जो व्यवहार है उसे ठीक किया जा सकता है या फिर सुचारू किया जा सकता है या उसे अनुशासित किया जा सकता है। आगे देखिए मनुस्मृति जो दंड नीति को चार तरीके से दिखाती है, आग्रह, प्रायश्चित, व्यवहार, राजधर्म, ठीक है। तो ये सारे लीगल प्रोसीजर्स को बताते हैं कि किस तरीके से हमें दंड देना है, क्या आग्रह करना है, प्रायश्चित का है, व्यवहार का है या राजधर्म का है, ठीक है। तो ये जो चार व्यवस्था है, ये जो चार खंड है, इसके अंदर वो दंड नीति को समाहित करती है। आगे हम देखें जो मनु है वो ये बात करते हैं कि जो किंग है must possess knowledge both dharma and danda. देखिए जो किंग है उसको दोनों का ज्ञान होना चाहिए, धर्म का और दंड का। देखिए धर्म और दंड दोनों जरूरी है, जैसे कौटिल्य भी बात करते हैं, ठीक है, किसके लिए, मेंटेन ऑर्डर, जो समाज व्यवस्था है उसको बनाए रखने के लिए, and impose penalties those who violate dharma, कि जो धर्म का पालन नहीं करते, जो अधर्म करते हो उनको दंडित किया जाने के लिए। तो जो किंग है उसको दोनों को ज्ञान होना चाहिए, धर्म और दंड का। आगे हम देखें जो दंड है उसको मनु किस लिए, किस स्वरूप में देखते हैं कि इससे जो जितने भी है ना हम लोग हैं, जो जनता है, उनको हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं और कानून व्यवस्था को बनाए रख सकते हैं। क्योंकि जो धर्म का जो दंड है ना वो क्या होता है, जो क्रिमिनल टेंडेंसी है, जो बुरी चेतनाएं होती है मानव के अंदर, उसको कम करता है। जो डर है उससे व्यक्ति व्यवस्थित रहता है। तो दंड एक साधन के रूप में मनु ने प्रयोग करा है। क्या होगा, दंड एक क्रूशियल रोल इसलिए प्ले करता है कि ये जो वर्ण व्यवस्था बनी रहे, जो आश्रम की व्यवस्था है वो बनी रहे और सुचारू रूप से समाज चलता रहे। अब देखिए जो मनु है ना, जितने भी अपराधी हैं उन पे ही वो क्या कहता है कि असीमित अधिकार है। अगर कोई अपराध करता है तो उसे, चाहे वो किसी भी रैंक का हो, किसी भी स्थिति में हो, कोई किसी का भी संबंधी हो, सबको सजा देने का अधिकार है। तो मनु ये अपराधियों के संदर्भ में एकदम असीमित है, राजा उसे किसी भी प्रकार का दंड दे सकता है, यानी उसकी सजा के अनुसार, वो कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो, ठीक है।
ये जो दंड देने की ही से ही क्या होगा, समाज का कल्याण होगा, या फिर अगर नहीं देगा तो समाज में जो मानवता है, जो जो ऑर्डर है वो ख़त्म हो जाएगा या उसका डाउनफॉल हो जाएगा। तो दंड एक महत्वपूर्ण कार्य है राजा का। अब देखिए जो दूसरा प्रमुख कार्य है वो है टैक्सेशन। टैक्स, देखिए राज्य को चलाने के लिए रुपए और पैसे की जरूरत होती है, तो टैक्स जरूरी है राजा के कार्य, राजा किसी भी राज्य के लिए। तो मनु ने भी टैक्स का प्रावधान करा है कि राजा टैक्स लगा सकता है, ठीक है, वो किस स्वरूप में टैक्स लगाएगा, ठीक है। तो आ, हम देखते हैं कि किस स्वरूप में लगाएगा कि देखिए जब वो राजा प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है तो जो कुछ भी हिस्सा जो है वो राजा को मिलना चाहिए, जितना भी उत्पादकता है या फिर ज़मीन है। और इसी से हम ये देखते हैं कि ये राजा की क्या है, ये वेजेस है। अगर राजा ये सब कार्य कर रहा है कि व्यक्ति का सम्मान कर रहा है, दंड दे रहा है और अच्छी लोगों को प्रोटेक्ट कर रहा है, तो उसको वेज के स्वरूप में हमें उसका टैक्स देना चाहिए, ठीक है। जैसे कि स्पेसिफाइड करा है कि कहाँ से कलेक्ट करा जाएगा, लैंड से टैक्स कलेक्ट करा जाएगा और जो कैटल हैं जितने भी मवेशियाँ उन पे कलेक्ट करा जाएगा, ठीक है। तो उन्होंने जो टैक्स रेट है वो फिक्स्ड रखा था, जैसे कि जैसे not less than twenty five percent for land, जो लैंड से ट्वेंटी फाइव परसेंट और ट्वेंटी परसेंट फॉर कैटल, ठीक है। और उन्होंने ये आ, ये एडवाइस दिया कि जितना भी आ, जितना भी आ, उत्पादकता होगी तो उसमें से एक छठा भाग, ठीक है, वो उसे प्राप्त होगा, ठीक है, फसलों का। और एक बारहवा, एक, एक से बा, वन, एक से बारहवा हिस्सा कॉमर्स का, जो वाणिज्य का हक प्राप्त करने का हकदार है वो, ठीक है। नहीं, बारहवा हिस्सा वो कॉमर्स से, जैसे कोई ट्रेड हो रहा है तो उसके अंदर जितना भी प्रॉफिट हुआ उसमें से बारहवा हिस्सा प्राप्त करने का वो है अधिकारी होगा। यहाँ पे मनु ये भी बता, बताने की कोशिश कर रही कि यदि हम राजा ज़्यादा टैक्स लगाएगा और अपने राज्य की वेल्थ को बढ़ाने के लिए टैक्स का प्रयोग करेगा तो उससे क्या होगा कि जो लोगों के अंदर फ्रस्ट्रेशन होगा, लोगों, लोगों का सम्मान कम होगा राजा के प्रति, तो जो टैक्स का जो कर का जो, जो स्तर होगा वो बहुत रीजनेबल होगा, जितना लोग दे सके। जो तीसरा, जो, जो तीसरा कार्य है राजा का या फंक्शन, जो फंक्शन ऑफ अ किंग है वो है जस्टिस या जुडिशियल सिस्टम। देखिए मनु यहाँ पे देखिए सबसे प्राचीन भारतीय थिंकरों में से है जो न्याय व्यवस्था के बारे में बात कर रहे हैं कि जो न्याय है वो किससे कनेक्ट है, धर्म से जुड़ा हुआ है। कि अगर न्याय नहीं होगा समाज में तो समाज प्रस्पर या फिर समृद्ध नहीं हो सकता है।
तो जो मनु का जो मानना है वो क्या है, एक अच्छे शासक को, एक अच्छे राजा को जरूरतमंद लोगों के लिए त्वरित और किफ़ायती न्याय सुनिश्चित करना चाहिए कि जल्दी न्याय हो और किफ़ायती हो, कि उसके लिए इतना ज़्यादा खर्च नहीं करना हो पड़ेगा, बहुत बहुत किफ़ायती स्वरूप में हो न्याय। आज के टाइम पे देखो कि मॉडर्न टाइम में तो आपको एक अच्छा लॉयर खरीद, लॉयर करना पड़ता है जिसकी बहुत ज़्यादा फीस होती है, तो वो, वो किफ़ायत नहीं है आज के टाइम में। तो जो मनु जो बात कर रहे हैं वो क्या बात कर रहे हैं कि स्विफ्ट एंड अफोर्डेबल, ठीक है। आगे हम देखिए Manu's idea on social organisation aimed to establish order and justice, ठीक है। मनु, जो मनु बोलते हैं समाज संगठन पर मनु के विचार का उद्देश्य क्या है, न्याय स्थापित करना है, व्यवस्था और न्याय स्थापित करना है। आगे हम देखिए जो मनु बात करते हैं जो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस की, वो किस बेसिस पे होना चाहिए। जो अपॉइंटमेंट ऑफ जज है वो क्या है, उसकी कैरेक्टर और एक्सपीरियंस के आधार पे होना चाहिए। और जो जजेस हैं उनका जो डिसीजन हुआ वो किस में रूटेड हुआ, इक्विटी में होगा। और दूसरा क्या होगा कि वो जो डाइवर्स जो कल्चर है, जो कस्टम्स हैं, जो सोशल प्रैक्टिस है, उन सबका उन सबको बोध होगा। तो इक्विटी एंड डाइवर्सिटी दोनों सिद्धांतों में उनका जो फैसला बनेगा वो दोनों सिद्धांतों को आगे रखकर फैसला बनाया जाएगा, फैसला लिया जाएगा। ये ध्यान देने वाला बात है कि जो देखिए Manu did not support equal treatment for all classes. देखिए ऑल कास्टेस, सॉरी जो वर्ण है, इधर कास्ट की जगह आप वर्ण भी यूज कर सकते हैं कि मनु ये बात नहीं करते कि सभी वर्ण के साथ समान व्यवहार होना चाहिए। देखिए नो डाउट ब्राह्मण को वो सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ और व्यवहार उच्च स्थान पर रखते हैं। मनु ने न्याय को धर्म से जोड़ा, इस बात पर जोर दिया कि इससे धार्मिकता के अनुसार दिया जाना चाहिए। जो जो न्याय है वो किसके आधार पर होना चाहिए, धार्मिकता के अनुसार, ठीक है, राइचियसनेस, अकॉर्डेंस विथ राइचियसनेस। और यहाँ पे ये समझना है कि जो मनु जो जिस प्रकार की दंड व्यवस्था की बात या जस्टिस देने की बात कर रहे हैं कि उसका अंतिम उद्देश्य ये होना चाहिए कि सुधारवादी होना चाहिए, ना कि प्रतिशोध लेने वाला होना चाहिए। देखिए बदला लेना और न्याय करना अलग-अलग है, ठीक है, न्याय करना अलग है, बदला लेना अलग है। तो यहाँ पे जो सुधारवादी दृष्टिकोण की वो बात करते हैं कि न्याय करने का मतलब यही है कि उस व्यक्ति को सुधारा जाए या सुधारवादी दृष्टिकोण अपनाया जाए, जो न्याय न्यायाधि न्याय अधिकारी हैं।
उनके द्वारा। अब देखिए जो न्याय व्यवस्था है उसको मनु ने किस तरह, देखिए मनु ने इस तरीके की व्यवस्था बोली गई है कि जो न्याय व्यवस्था है वो किसको, ब्राह्मण्स को दे दी, जो लर्नेड ब्राह्मण है उनको। और ये बोला है कि जो मनु डिस्क्राइब करते हैं जो ये जो कोर्ट है वो किस तरीके का है, जैसे ब्रह्मा के चार मुख हैं उसी तरीके से ये कोर्ट होंगे, जिसमें से क्या होगा, जो ती जो बाकी ब्राह्मण होंगे वो क्या होंगे, वो तीनों वेदाओं में या फिर जो तीन जो ब्राह्मण है वो वेद वेद में एकदम उत्कृष्ट होंगे और उसके बाद एक व्यक्ति जो राजा उसे अपॉइंट करेगा जो उन सबको प्रिसाइज करेगा या फिर उन सबको मैनेज करेगा। तो चार लोगों का एक समूह होता था ये कोर्ट, जैसे ब्रह्मा के चार मुख है जिसमें से तीन व्यक्ति वेद को, तीनों वेदाओं के ज्ञाता होंगे और एक व्यक्ति राजा के द्वारा अपॉइंट करा गया है। तो वो जाके, और शुरू में कई बार ये संकल्पना देख, देखी जाती है कि शुरू में तीन ही वेद थे, बाद में चौथा वेद आया, शुरू में ही कितने वेद थे, तीन ही वेद थे। तो इस तरीके की व्यवस्था थी, जूरी सिस्टम था। और हम देखते हैं एंशिएंट इंडिया में भी ऐसा ही होता था कि तीन से पांच लोगों का एक समूह होता था जिसमें से एक चीफ जस्टिस होता था, वो अपना फैसला लेता था। और ये जो चीफ जस्टिस है ये व्यक्ति अपने आप में कोई फैसला नहीं ले रहा, ये जितने भी जो बाकी ब्राह्मण्स हैं, जो वो मेंबर्स हैं उस सभा के या कोर्ट के, उसके बाद जो लॉ क्या कहता है उसके अनुसार, उस हिसाब से ये जो चीफ जस्टिस है जो राजा के द्वारा नियुक्त कराया गया है ये फैसला देता था। कि अगर राजा खुद अगर ये चाहे कि मैं नहीं, मैं खुद ही जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन को सर्व करूं, तो उसके अंदर क्या-क्या क्वालिटी होनी चाहिए। सबसे पहला, अगर राजा खुद स्वयं न्याय न्यायाधिकारी बनता है या न्यायाधीश बनता है तो उसके अंदर सबसे पहला गुण ट्रूथफुलनेस होना चाहिए, उसके बाद विजडम होना चाहिए and a balance understanding of virtues, सद्गुणों का एक नियमित और संतुलन साझा समावेश होना चाहिए, प्लेजर होना चाहिए, वेल्थ होना चाहिए, ये सभी शामिल होने चाहिए उसकी क्वालिटीज़ में या क्वालिफिकेशंस में। तो यहाँ पे देखते हैं हम न्यायिक प्रशासन प्रशासक के रूप में सेवा करने की योग्यताओं में सत्यता, ज्ञान, सद्गुण, आनंद, धन की संतुलित समझ शामिल है। ठीक है, इन सब के बारे में उसे इन समझ होनी चाहिए, एक साझा ज्ञान होना चाहिए इत्यादि। मनु यहाँ पे एक बात की ओर हमारा ध्यान लेके जाते हैं कि देखिए जो मनु ये बोलते हैं कि न्यायिक प्रशासन को कमजोर दिमाग वाले राजा को नहीं सौंपा जाना चाहिए। तो जैसे कि अभी हमने जो क्वालिटीज़ देखी, जो समझ देखी पिछली स्लाइड में, कि जो राजा क्या हो बहुत सारे विषयों का ज्ञाता हो, बहुत सारी चीज़ों पे उसका कंट्रोल हो, अपनी ज्ञानेंद्रियों पे कंट्रोल हो, तभी राजा को ये न्याय प्रशासन सौंपा जाना चाहिए, अन्यथा किसी और को जो इस चीज इस फील्ड में या फिर जो इस विभाग में ज्ञाता है उसको दिया जाना चाहिए। दूसरा क्या है, यहाँ पे हम ऐसे ऐसे कोर्ट्स के जिक्र देखते हैं जो आज के टाइम पे सुप्रीम कोर्ट जैसे जो न्याय व्यवस्था में विकेंद्रीकरण की बात करते हैं, एक केंद्रीय कोर्ट होगा, फिर उसके बाद सब कोर्ट्स होंगे, फिर उसके बाद सब कोर्ट, तो इस तरीके की व्यवस्था हमें पाई जाती है मनुस्मृति के अंदर भी। तो एक कोर्ट आपका राजधानी में हो गया और बाकी राजधानी के बाहर के कोर्ट। तो ये जो जो बाकी के जो सब कोर्ट्स है या फिर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है उसके अंदर जो राजा है एक रॉयल ऑफिसर्स को अपॉइंट करेगा और वो बाकी के जितने भी निचली अदालतें हैं उनका कार्य देखेगा और राजा को सूचित करेगा। आगे हम एक महत्वपूर्ण कार्य और देखते हैं कि राजा का जो दायित्व है वो इंटर स्टेट रिलेशन, मतलब अपने पड़ोसी देश से किस प्रकार से संबंध रखना है, कब उसे युद्ध करना है, कब उसे शांति के लिए जाना है, तो मनु ने इसके बारे में भी बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करा है। तो देखिए मनु वॉर को एकदम लास्ट में मानते हैं। जो युद्ध है वो क्या है, सबसे अंतिम की क्रिया है, या युद्ध तभी तभी जायज़ है जब या तो आपके पास को, आपके ऊपर कोई डायरेक्ट अटैक हो जाए तब आपको युद्ध के लिए जाना है, नहीं तो आपको युद्ध के लिए हमेशा लास्ट में जाना है, ठीक है। तो वो बात करते हैं चतुर्थ उपाय की बात करते हैं, जो आ, जो मनु है वो चतुर्थ उपाय की बात करते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो आता है चतुर्थ उपाय में कंसिलिएशन, ठीक है, डिसेंशन, ब्राइबरी, फोर्स, जिसमें क्या है पहले सुलह की बात करेंगे, असहमति होगी, रिश्वतखोरी या फिर आ, उसे खरीद लेना या फिर बल शामिल है। तो ये चार तरीके के उपाय की बात करते हैं फॉरेन पॉलिसी में। तो यहीं पे जो मनुस्मृति है वो राजा की जो इंटर स्टेट संबंध में किस तरीके से तुलना करती है कि जैसे एक माली होता है जो पेड़ पौधों को बचाए रखने के लिए जो अन्य प्लांट्स जो होते हैं जो जो उस पेड़ पौधे को नुकसान देते हैं तो उसको हटाता रहता है। तो सेम राजा को भी निरंतर इस कार्य में लगे रहना चाहिए अपनी प्रजा को बचाए रखने के लिए या फिर अपने राज्य को बचाए रखने के लिए इन पॉलिसीज़ का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। और जो युद्ध है वो अंतिम अंतिम साधन है, ठीक है। उससे पहले क्या है, चतुर्थ उपाय, हम आ, आ, बातचीत करेंगे, सुलह करेंगे, फिर उसके बाद असहमति होगी या फिर हम उसे दाम या दंड ब्राइबरी देंगे या रिश्वतखोरी होगी, उसके बाद में लास्ट में बल, फोर्स, ठीक है।
देखिए, मनु के अंदर भी हमें ये जो मंडला थ्योरी का जो कंसेप्ट है, मंडला थ्योरी देखिए कौटिल्य के अंदर भी आता है। जैसे मंडल थ्योरी या मंडल सिद्धांत का ये है कि जैसे जो राज्य है उसकी जो निकटवर्ती राज्य है ये दुश्मन हो जाएगा, ठीक है, और इस जो हमारे दुश्मन का जो बगल का राज्य है वो हमारा दोस्त हो जाएगा, तो ये फ्रेंड हो जाएगा, ये एनिमी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के कंसेप्ट की बात मनु ने भी करी है। मनु ने भी छह प्रकार की आ, आ, विदेश नीतियों की बात करी गई है, या छह तरीके से हम विदेश नीति को संचालित कर सकते हैं। सबसे पहला क्या है? पीस, शांति। दूसरा है वार या विग्रह, आ, या फिर अटैकिंग द इंडियन एनिमी, या न neutrality, seeking protection from powerful, संशय, किसी के आश्रय में चले जाना, और द्वैधी भाव मतलब डुअल पॉलिटी। आ, एक टाइम पे आप किसी के साथ संशय कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप किसी से वॉर कर रहे हैं। तो ये छह नीतियों का अनुसरण कौटिल्य ने भी करा है, और ये सबसे पहले हमें रेफरेंस मनु के अंदर मिलता है। सबसे पहला क्या है? संधि, विग्रह, यान, दास, दासन, संशय और द्वैधी भाव। अंतिम जो कार्य है राजा का वो क्या है? धर्म और नैतिकता को बनाए रखना। देखिए, हम जितना भी Ancient Political Thought पढ़ते हैं तो उसमें हम ये देखते हैं कि जो धर्म है और नैतिकता है वो एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। धर्म और नैतिकता क्या है? एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो वहीं पे जो राजा का जो ड्यूटी है, जो राजा का कर्तव्य है, वो ये है कि जो धर्म और नैतिकता को बढ़ावा दे, दोनों को विकास करे। राजा को अपने जितने भी नियम कानून कठोर करने चाहिए, जितने भी लोग, जो लोग अधार्मिक हैं या अनैतिक हैं उनको पनिश करना चाहिए। राजा का ये छह दायित्व के अंदर उसे अपने कार्य को निर्वाह करना चाहिए, जिससे कि उसका जो राज्य है वो है सुरक्षित रहे और, और प्रस्पर करता रहे, मतलब समृद्ध हो। तो ये पांच प्रमुख कार्य हैं जो राजा के। प्लीज़ शेयर करिए, लाइक करिए एंड सब्सक्राइब करिए। और अगर कोई कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर आ, किसी और टॉपिक के ऊपर या फिर कोई और सब्जेक्ट के ऊपर जो हमारा Political Science से रिलेटेड है तो उस पर भी हम बनाने की कोशिश करें। आप, आपके सुझाव की हम प्रतीक्षा कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।